android 11 का 4th preview का लॉन्च हो गया है, जबकि अभी बीटा वर्जन को आना चाहिए था, लेकिन क्योंकि कोविड-19 का सिचुएशन चल रहा है तो जो डेट है वो पोस्टपोन होकर जून में हो गई है। मगर मुझे बहुत सारे नए फीचर्स के बारे में मालूम चला है, तो उन सारे फीचर्स में मैं अपने टॉप 5 फीचर्स जो मुझे पसंद आए उन सारे फीचर्स के बारे में इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। क्या हाल है दोस्तों, मेरा नाम ADP, आप लोग देखे हो review sheview and I hope you guys are doing absolutely fine. So without any further ado let's just dive into the video. सबसे पहला फीचर जो इस लिस्ट में जो मुझे पसंद आया वो है शेड्यूल डार्क थीम। मतलब आपने कई बार देखा होगा कि जितने भी फ़ोन्स के ब्रांड हैं वो अपने UI में तो एक अलग सा डार्क थीम मोड देते हैं, मगर ये एंड्रॉयड का इनबिल्ट फीचर कभी नहीं था। अब क्या हो रहा है, जो एंड्रॉयड रोल आउट होने वाला है, मतलब android 11, उसमें आपको डार्क थीम मोड ना ही सिर्फ दिखेगा बल्कि आप उसको शेड्यूल भी कर पाओगे। मतलब सपोज़ आपको रात 8 बजे से लेकर सुबह के 6 बजे तक ही डार्क थीम चाहिए अपने फ़ोन में, तो आप उसको शेड्यूल कर सकते हो। या फिर ऑटो मोड में ऐसा भी हो सकता है कि जैसे जैसे शाम होती जाएगी, मतलब रात जैसे जैसे करीब आती जाएगी, वैसे ही डार्क थीम आपके फ़ोन में धीरे धीरे लोड होना शुरू हो जाएगा, जैसे लाइव वॉलपेपर्स में होता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा मस्त चीज़ लगी मुझे एंड मैं कब से वेट कर रहा था ऐसी कोई चीज़ एंड्रॉयड में इनबिल्ट बन के आए एंड अभी आ चुकी है, तो इसी वजह से ये मेरे लिस्ट में सबसे पहली चीज़ है। हमारे लिस्ट में जो दूसरा फीचर है वो है वन टाइम परमिशन, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कोई एक ऐप आपसे परमिशन मांगती है आपकी लोकेशन एक्सेस करने के लिए, आप परमिशन दे देते हो एंड जब उस ऐप को आप यूज़ करना बंद कर देते हो तो भी वो बैकग्राउंड में आपकी लोकेशन की इंफॉर्मेशन अपने सर्वर पे सेंड कर रहा होता है। लेकिन वन टाइम परमिशन के आने के बाद जब भी कोई ऐप आपसे आपकी लोकेशन की परमिशन मांगेगा या फिर आपकी माइक की परमिशन मांगेगा या फिर आपके फ़ोन की कैमरा की परमिशन मांगेगा, तो आप बस जब तक उस ऐप को यूज़ कर रहे हो उसी टाइम के लिए उस ऐप को आप परमिशन दे दोगे, तो वो वाली ऐप सिर्फ एक ही बार के लिए आपकी इन सारी चीज़ों को एक्सेस कर पाएगी। तो ये आपकी प्राइवेसी को डेफिनेटली एनहांस कर देती है। मेरी लिस्ट में जो तीसरा फीचर है वो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग। आप में से बहुत सारे लोग ये बोलने वाले हो ये तो हमारे फ़ोन में ऑलरेडी है डेफिनेटली, क्योंकि बहुत सारे ब्रांड्स अपने UI में ये वाला फीचर डाल के देते हैं। बट कुछ यूज़र्स मेरे जैसे भी होते हैं जिनके जो फ़ोन के ब्रांड्स हैं वो उनके UI में ये फीचर डाल के नहीं देते। तो हमें इंतज़ार रहता है कि कब एंड्रॉयड एक इनबिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डर बना के रोल आउट करेगी एंड इस बार गूगल ने बात सुन ली एंड android 11 में आपको स्क्रीन रिकॉर्डर मिलने वाला है। हमारे लिस्ट में जो चौथा फीचर है वो है रिसेंट ऐप स्क्रीन। कई बार ऐसा होता है जब भी आप अपना फ़ोन यूज़ कर रहे होते हो और आपको बहुत सारे ऐप्स को यूज़ नहीं करना होता है एंड वो खुले होते हैं बैकग्राउंड में, तो आप रिसेंट टैब वाला जो बटन है उस पर क्लिक कर देते हो एंड सारे जो ऐप्स चल रहे होते हैं उनको धड़ाधड़ स्वाइप करके बंद कर रहे होते हो। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि जिस ऐप को आपको बंद नहीं करना होता है वो भी गलती से बंद हो जाती है। तो android 11 में एक फ़ीचर आएगा कि जब भी आप किसी भी ऐप को ऐसे बंद करोगे स्वाइप करके तो वहाँ पे एक अंडू का ऑप्शन आएगा एंड उस पर क्लिक करके आप वापस उस ऐप को रीस्टोर कर सकते हो। तो ये भी काफ़ी बेहतरीन फीचर है। मेरे लिस्ट में पांचवा और आखिरी फीचर है बेटर DND।
DND का ऑप्शन आपको android 10 में भी मिलता था, मगर android 11 में DND को काफ़ी रिफाइन किया गया है, क्योंकि यहाँ पे DND में आपको एक्सेप्शंस अप्लाई करने का ऑप्शन मिलता है। एंड बेसिकली एक्सेप्शंस तीन कैटेगरी में डिवाइडेड हैं, people, apps and alarm. And further ये जितनी भी कैटेगरीज हैं इनको सब कैटेगराइज भी किया गया है। लाइक आप कौन से कॉन्टैक्ट को एक्सेप्शन बना सकते हो सो that DND mode में भी उनका नोटिफिकेशन आपको मिले, या फिर कौन से वो ऐप्स हैं या कौन से वो अलार्म्स या स्केड्यूल्स हैं जिनका नोटिफिकेशन आपको DND में रहते हुए भी मिले। तो इन सारी चीज़ों की वजह से जो DND आपको android 11 में मिलने वाली है वो काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड एंड बेटर होगी then Android 10। सो दोस्तों ये थे कुछ फीचर्स जो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे android 11 में। दो बहुत सारे छोटे एंड बड़े फीचर्स और भी आने वाले हैं। अगर आपको उन सारे फीचर्स के बारे में मालूम है तो प्लीज़ आप कॉमेंट करके बताओ कि आपको कौन कौन से जो फीचर्स हैं वो पसंद आए। एंड अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करें। एंड प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाना, क्योंकि मैं ऐसी कंटेंट के साथ आता रहता हूँ। सो मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। Until then, over and out.